आप सभी का स्वागत है हमारे Channel Engineer's Coach में। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है Transition Curve के बारे में। आज हम पढ़ेंगे Transition Curve क्या होता है, कैसा होता है, क्यों प्रोवाइड करते हैं, कहाँ प्रोवाइड करते हैं, क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, कितने टाइप्स के होते हैं और आईआरसी कौन से Transition Curve को रिकमेंड करता है, ये सब आज हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो फिर Transition Curve क्या होता है, तो सबसे पहले शुरू करते हैं हाईवे से। तो मान लो ये आपकी स्ट्रेट रोड है, आप इस पे ट्रैवल कर रहे हो, ये आपकी कार है, ठीक, आप इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हो। फिर अचानक से क्या होता है, एक कर्व आता है, अचानक से एक सर्कुलर कर्व आता है, सर्कुलर कर्व आता है। तो अब यहाँ पे आपको और आपकी गाड़ी को कुछ फोर्स का एहसास होगा जब आप यहाँ पे पहुँचोगे, ठीक है। तो एक तो सबसे पहली चीज़ आपको स्टीयरिंग तुरंत सडन ऐसे घुमानी पड़ेगी, ठीक है। तो आप थोड़ा डिस्कम्फर्ट फील होगा, एक सडन जर्क लगेगा, एक फोर्स लगेगा जो कि आपको अचानक से ये फोर्स ऐसे लगेगा जो आपको आउटर एज की तरफ ढकेलेगा। मान लो आपकी कार अगर यहाँ पहुँचती है तो आपके कार पे एक फोर्स काम करेगा इधर से, ठीक है, इधर से काम करेगा जो गाड़ी को इधर की तरफ ढकेलेगा। इधर मतलब ये आउटर एज पे, आउटर एज की तरफ ढकेलेगा। ये इनर एज हो गया आपका, ये हो गया आउटर एज। तो ये आपकी कार जो है, ठीक है, ये आपकी कार को और आपको एक ऐसा मतलब फोर्स फील होगा जो कि आपको बाहर की तरफ ऐसे ढकेलेगा। तो अब ऐसे में क्या करते हैं, ये सडन जर्क ना लगे, ड्राइवर को डिस्कम्फर्ट फील ना हो, ये फोर्स जो काम कर रहा है इस फोर्स को कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स सडन ना आए, मतलब तुरंत ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आपको ना फील हो, जो फोर्स बाहर की तरफ लग रही वो धीरे धीरे इंक्रीज़ किया जाए कि जो डिस्कम्फर्ट है ड्राइवर तुरंत अचानक से उसको स्टीयरिंग ना मोड़ना पड़े और एक जर्क ना लगे। मतलब अचानक से आप स्टीयरिंग घुमाओगे तो एक अचानक से फोर्स आपको बाहर की तरफ ढकेलेगी, तो ये चीज़ फील ना हो। ऐसे में क्या किया गया, अब ये मान लो स्ट्रेट रोड है और ये आपकी आगे मिल रही है ये सर्कुलर कर्व, सर्कुलर कर्व। तो अब यहाँ पे जैसे हमने डायरेक्ट स्ट्रेट रोड को सर्कुलर रोड से कनेक्ट किया था, अब ऐसा ना करके एक कर्व डालते हैं। अब यहाँ डायग्राम से ही नहीं बना पा रहे हैं, एक ऐसा कर्व डालते हैं जो कि इसे कनेक्ट करता है स्ट्रेट, स्ट्रेट रोड को सर्कुलर रोड से, मतलब सर्कुलर कर्व से। अब ये कनेक्ट करते हैं Transition Curve की हेल्प से।
Transition curve. अब इसमें क्या होता है कि आपको पता है कि जो स्ट्रेट लाइन होती है, मतलब ये स्ट्रेट रोड है, तो अब इसका रेडियस क्या होगा, इसका कोई रेडियस है? ये इनफाइनाइट है इसका रेडियस, लेकिन ये जो सर्कुलर कर्व है, ठीक है, इसका कुछ तो कुछ रेडियस होगा, ठीक। अब यहाँ पे मान लो फॉर एग्जांपल कोई यूनिट, कोई वैल्यू ले लेते, कोई नंबर ले लेते हैं तो आपको ईज़िली समझ में आ जाएगा। तो मान लो ये इनफाइनाइट है, अब ये जो सर्कुलर कर्व है इसकी वैल्यू आप लिए हो r is equal to sixty, चलो सिक्सटी ले लिया बस ऐसे एक वैल्यू। अब क्या करते हैं कि अब आप स्ट्रेट रोड से जब सर्कुलर कर्व पे आए थे तो आपको एक सडन जर्क फील हुआ था, आपको स्टीयरिंग तुरंत घुमानी पड़ी थी, जिससे कि एक फोर्स ज़्यादा आपको आपके ऊपर काम किया था जो आपको आउटर एज की तरफ ढकेल रहा था। तो अब क्या किया गया कि एक ऐसा कर्व डाला गया स्ट्रेट रोड में और सर्कुलर कर्व के बीच में, जो कि रेडियस को इनफाइनाइट से इनफाइनाइट से और जो रेडियस की जो वैल्यू होगी यहाँ पे, ठीक है, रेडियस की जो वैल्यू होगी उस तक पहुँचने के लिए धीरे धीरे इस रेडियस को इनफाइनाइट से सिक्सटी तक पहुँचाया गया कम करके। जैसे यहाँ कुछ वैल्यू होगी इनफाइनाइट यहाँ तक, ठीक, अब यहाँ से क्या किया गया, धीरे धीरे रेडियस को कम किया गया कि हमें यहाँ पे आके सिक्सटी मिल जाए। तो जैसे मान लो ये ये जो हमने लाइन खींची है ऐसे, ये Transition Curve, ये कलर कर देते हैं इसे, यहाँ से स्टार्ट स्टार्ट हो रही है आपकी Transition Curve, ये स्ट्रेट रोड है, ठीक है, ये Transition Curve है आपकी, ये है आपकी सर्कुलर कर्व। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि Transition Curve, अब स्ट्रेट रोड से जब हम Transition Curve पे आए कुछ मीटर, मान लो for example hundred metres travel किया, हंड्रेड मीटर ट्रेवल किया, तो अब यहाँ का जो हम रेडियस हमने क्या क्या बताया था, अब यहाँ से हम इनफाइनाइट से अब नीचे की तरफ जाएंगे, रेडियस को कम करेंगे। तो हंड्रेड मीटर यहाँ ट्रेवल किया तो हमने रेडियस, बस ये हम नंबर्स दिखा रहे हैं कि आपको एग्जांपल, ये नंबर्स आप आ, कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, ये बस एग्जांपल के लिए समझा रहे हैं। तो मान लो सौ मीटर ट्रेवल किया तो अब यहाँ ले लिया रेडियस नाइन्टी, फिर सौ मीटर आगे ट्रेवल किया, यहाँ का रेडियस दे दिया एट्टी, फिर आगे सौ मीटर और ट्रेवल कर लिया यहाँ तक, अब इसका रेडियस हमने दे दिया सेवेंटी, फिर अब यहाँ से सर्कुलर कर्व हमें मिल गया, ठीक है। अब यहाँ से सर्कुलर कर्व की जो रेडियस है सिक्सटी वो चालू हो रही है। तो आप देख रहे हो कि ये जो सर्कुलर कर्व था उसका रेडियस सिक्सटी है। तो अब देख रहे हो कैसे हमने धीरे धीरे जो रेडियस है उसको डिक्रीज़ किया। उसको डिक्रीज़ करने का, धीरे ग्रेजुअल रेडियस को डिक्रीज़ करने का मेन एम ये था कि जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, जैसे कि हमने बताया कि जब आप स्ट्रेट रोड से सर्कुलर कर्व पे डायरेक्ट जाओगे तो आपको एक सडन जर्क लगेगा, सडन एक फोर्स फील होगा। तो उस फोर्स, वो फोर्स आपको तुरंत फील ना हो, ठीक है, उस फोर्स तक, उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तक, उसे कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फ्यूगल फोर्स। अब इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तक पहुँचने के लिए, मतलब इस सर्कुलर कर्व पे जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की इंटेंसिटी होगी वो मैक्सिमम होगी। तो अब इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे सडन तुरंत ना पहुँच के इसकी वैल्यू तक धीरे धीरे पहुँचा जाए, ग्रेजुअल ग्रेजुअली पहुँचा जाए। मान लो कि आप ये कोई हाइट है, ठीक है, आप यहाँ खड़े हो, ये आप यहाँ खड़े हो, अब आपको यहाँ सडन जंप करना है, दस, चलो दस फीट ले लेते हैं, दस फीट पे आपको मान लो डायरेक्ट जंप करना है, तो आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो ऐसे में क्या किया गया कि सडन जंप ना करके थोड़ा हमें आपके कंफर्ट के लिए यहाँ स्टेप्स दे दिए, दो फीट, चार फीट कर दिया, छः फीट कर दिया। तो आप इस पे, इस पे, इस पे मीन्स आपको आपके कंफर्टेबल के लिए, ठीक है, इस हाइट को धीरे धीरे आप, मतलब ये आपको इस हाइट तक पहुंचने के लिए हाइट को धीरे धीरे इंक्रीज़ किया गया कि आप आराम से यहाँ तक आप पहुँच जाओ, आपको सडन इस पे कूद के एक मतलब एक जर्क ना लगे, एक ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। तो आपके कंफर्ट के लिए जैसे ये ग्रेजुअली हाइट को इंक्रीज़ किया गया, ये बस एग्जांपल के लिए हमने इसको यहाँ समझाने के लिए आपको बताया। तो वैसे ही जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, अब यहाँ सर्कुलर कर्व पे इसकी इंटेंसिटी मैक्सिमम होगी, तो यहाँ ना पहुँच के डायरेक्ट सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की जो इंटेंसिटी है उसको धीरे धीरे इंक्रीज़ किया गया, ठीक है। जैसे जैसे देखो आपका रेडियस कम होता जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहाँ बढ़ता जाएगा, इसके तरफ आके यहाँ आर पे आके ये मैक्सिमम हो जाएगा, मीन्स सिक्सटी पे आके ये मैक्सिमम हो जाएगा। तो जैसे जैसे रेडियस आपका कम होता जा रहा है वैसे वैसे आपका जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो यहाँ पे बढ़ता जाएगा, और यहाँ पे जो इसकी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी इस रेडियस पे वो आपको आके मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, आपको सडन जर्क नहीं मिलेगा। आप इस जब कर्व पे होगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उतना ही होगा, लेकिन आपको सडन फील नहीं होगा, तुरंत आपको स्टीयरिंग नहीं घुमानी पड़ेगी, क्योंकि आप एक कांस्टेंट एक ग्रेजुअल वे में आप इधर स्टीयरिंग को ऐसे हल्का सा वो टिल्ट करोगे तो आप यहाँ पे आओगे, ठीक है। एक चीज़ ये हो गया। फिर अब यहाँ पे एक चीज़ और है, जैसे कि हमने बताया कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है आपकी गाड़ी को आउटर एज की तरफ ढकेलता है। मीन्स मान लो, चलो आपके लिए कार लाएँ, इससे समझाते हैं।
कि अगर आप स्ट्रेट रोड पे जब मूव करते हो, ठीक है, तो आप मान लो यहाँ बैठे हो तो आप ना इधर गिरते हो ना, मतलब कोई फोर्स ना आपके ऊपर आप बैठे हो तो ना इधर काम करती है ना इस साइड काम करती है, आप जब स्ट्रेट रोड पे ट्रैवल करते हो। लेकिन जब क्या होता है कि जब आप किसी कर्व पे जाते हो, जब गाड़ी ऐसे जब घूमती है, ठीक है, मान लो ऐसे चले ऐसे घूमे, तो क्या होता है कि जब गाड़ी घूमती है तो इसके आउटर के तरफ, मीन्स जो आउटर एज है, जैसे कि ये इसका हमने बताया आउटर एज है, मान लो ऐसे गाड़ी मूव करानी है, तो जब गाड़ी ऐसे जाती है तो यहाँ पे क्या होता है, जब इस पे फोर्स काम करेगा तो क्या होगा, इसे ऐसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है जो कि बाहर की तरफ ढकेलेगा। तो अब गाड़ी इसमें क्या हो, होती है, ओवरटर्न भी हो सकती है, ठीक है, आप को अगर ज़्यादा स्पीड हुई तो ओवरटर्न हो जाएगी, कम स्पीड में रहा तो आपके लिए थोड़ा कंफर्टेबल नहीं होगा। तो इसको काउंटरैक्ट करने के लिए, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को काउंटरैक्ट करने के लिए क्या करते हैं, जो आउटर एज है, ठीक है, उसको हम लोग उठा देते हैं। अगर यहाँ से हम सेक्शन काटते हैं, यहाँ से मान लो ये सेक्शन कट किया, ये आपका है ग्राउंड, तो ये जैसे कि हमने बताया ये इनर एज है, इसको ले लो inner edge, inner edge of the road, इसको ले लेते हैं outer edge, outer edge of road. अब क्या किया हमने, इस हिस्से को उठा दिया, इसको ऐसे ही रहने दिया कांस्टेंट, इस हिस्से को उठा दिया, तो इसको कुछ हाइट मिली, हाइट मिली। तो वैसे ही अगर आप स्ट्रेट रोड पे स्ट्रेट रोड पे ट्रैवल कर रहे हो, आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को हमें काउंटरैक्ट करना है तो हमें ऐसे ये superelevation देना पड़ेगा, superelevation देना पड़ेगा आपको कर्व पे, कि आपको जैसे कि हमने बताया कि आपकी गाड़ी जब ऐसे कर्व पे जाती है तो एक फोर्स काम करता है जो इसे बाहर की तरफ ऐसे ढकेलेगा। तो इस फोर्स को कम करने के लिए क्या किया गया, superelevation दिया गया। अब ये superelevation आपको कर्व पे देना ही देना है, ठीक है। और आपको जैसे कि हमने बताया कि कर्व पे जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की इंटेंसिटी होगी वो ज़्यादा होगी, मैक्सिमम होगी। तो ऐसे में क्या करेंगे, अगर हम superelevation यहीं से स्टार्ट कर दिया, ये स्ट्रेट रोड यहाँ ख़त्म हो रही ना, सर्कुलर कर्व आया, अब यहाँ पे जितनी हमारी वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की इंटेंसिटी आ रही है, अगर मान लो हमने उतना अगर रेज़ कर दिया तो ज़रा फील करो आप गाड़ी स्ट्रेट रोड पे चला रहे हो और कर्व पे कोई कर्व जब आता है, ऐसे कर्व आया तो सोचो अगर स्ट्रेट रोड पे ऐसे चल रही, कर्व आए तुरंत ऐसे गाड़ी उड़ जाती है तो कितना डिस्कम्फर्ट फील होगा। ऐसे स्ट्रेट रोड पे चलते चलते कर्व आना है, अब आगे ऐसे ये कर्व आना है, तो स्ट्रेट रोड पे चल रहे हो, कोई कर्व आता है तो अचानक से गाड़ी आपको ऐसे टिल्ट करनी पड़े, मीन्स ये superelevation की वजह से।
तो डिस्कम्फर्ट आपको वहाँ फील होगा, ठीक है। तो ऐसे में क्या करते हैं कि हम लोग superelevation को इंट्रोड्यूस करने के लिए, मतलब यहाँ पे स्ट्रेट रोड और सर्कुलर कर्व के बीच में superelevation को इंट्रोड्यूस करने के लिए क्या करते हैं, Transition Curve की हेल्प से इसे धीरे धीरे superelevation को इंक्रीज़ करते हैं। मान लो हमें सर्कुलर कर्व पे superelevation की हाइट कोई वैल्यू ले रहे हैं, यूनिट ले रहे हैं, कोई इसे कोई वो नंबर नहीं है ऐसा फिक्स। तो मान लो इसको हमने ले लिया टेन, इसका वैल्यू ले लिया, मतलब हमें सर्कुलर कर्व पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की जो इंटेंसिटी है उसको काउंटरैक्ट करने के लिए हमें दस वैल्यू चाहिए। यहाँ पे एक कर्व को उठाना पड़ेगा, हमें आउटर एज को उठाना पड़ेगा कि आपकी जो गाड़ी है वो पलटे ना आउटर एज की तरफ, ठीक है। तो क्या किया, हमें यहाँ पे दस चाहिए इसकी वैल्यू, superelevation में आउटर एज को उठाना है। तो क्या करेंगे, तुरंत तो उठा नहीं सकते हैं, तो यहाँ पे कुछ मीटर, जैसे हमने बताया कि सौ मीटर ट्रेवल जब किया हमने, अब सौ मीटर में यहाँ का भी चलो सेक्शन काट देते हैं, ये आपका ग्राउंड हो गया, ये इनर एज, इनर एज, ये आउटर एज, आउटर एज। तो अब क्या किए, सौ मीटर पे हमने ये सौ मीटर चलने के बाद सबसे पहले हमने उठाया ये दो यूनिट, कितना उठाया, दो यूनिट। तुरंत अ, हम दस पे नहीं पहुँचे, जैसे कि हमने यहाँ पे दस पे आ जाना था, अगर हम कनेक्ट नहीं करते Transition Curve को, इंट्रोड्यूस नहीं करते तो डायरेक्ट हमें ये स्ट्रेट रोड से ही इतनी वैल्यू आ जाती, जो कि बहुत ही डिस्कम्फर्ट फील होता ड्राइवर को। तो ऐसे में क्या किया, सौ मीटर चला, ठीक है, फॉर एग्जांपल सौ मीटर आपका चला, सौ मीटर में हमने हाइट दे दी इसकी टू दे दी, टू यूनिट्स। फिर सौ मीटर आगे ट्रेवल किया, फिर क्या किया, अब इसकी हाइट दे दी फोर यूनिट्स, फोर यूनिट्स, ये इनर एज, ये आउटर एज। तो क्या यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो superelevation हम लोग इंट्रोड्यूस कर रहे हैं इसमें, वो क्या कर रहे हैं, gradually with the help of transition curve के थ्रू हम लोग जो superelevation है उसको ग्रेजुअली इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, superelevation को ला रहे हैं स्ट्रेट रोड और सर्कुलर कर्व के बीच में। और इसमें तो ये हो गया। इसमें एक चीज़ और बताएं, जैसे अभी स्टार्टिंग में जब हमने बताया कि स्ट्रेट रोड इसका जो रेडियस है इनफाइनाइट होगा स्ट्रेट लाइन का, तो आप स्कूल, स्कूल में अपने पढ़े होगे ये फार्मूला, कहीं पी से लिखा होगा कहीं एफ से लिखा होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का, M V square upon R.
ठीक है। यहाँ पे जैसे कि हमने बताया आर की वैल्यू अगर इनफाइनाइट है, ठीक, तो ये आपकी जो वैल्यू आएगी वो ज़ीरो आएगी, ठीक है। तो जब स्ट्रेट रोड पे हो तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स मीन्स आपका ज़ीरो होगा, लेकिन जैसे ही कर्व पे आओगे इसकी जो आपको वैल्यू मिलेगी, ठीक है, यहाँ से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करना चालू कर देगा आपका। जैसे जैसे हमने देखो ये आर की वैल्यू अगर 90 यहाँ पे रखोगे तो कुछ और वैल्यू आएगी। तो जैसे जैसे हमने रेडियस कम करना है, मीन्स इसकी आर की वैल्यू जैसे जैसे आप कम करते जाओगे इसकी वैल्यू आपकी बढ़ती जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे रेडियस हम कम करेंगे वैसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का जो इंटेंसिटी है वो बढ़ता जाएगा। तो चलो अब पढ़ते हैं लेंथ ऑफ Transition Curve. तो अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि जो आपका लेंथ है वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, लेंथ ऑफ Transition Curve. तो Transition Curve को कैलकुलेट करने के तीन मेथड हैं, तीन कंडीशन हैं। ये तीन कंडीशन कौन-कौन से हैं? जो सबसे पहला है वो है आपका rate of change of centrifugal acceleration. इसका मतलब ये है कि किस रेट में, ठीक है, जो एक्स सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है आपका वो चेंज हो रहा है। कि जैसे आप मान लो कर्व पे हो, जैसे कुछ मीटर चले, ठीक है, जो रेट है चेंज का, अब यहाँ पे आप चल रहे हो तो उसका एक्सेलरेशन का रेट है वो कुछ और चेंज हो रहा है, फिर आगे चल रहा है कुछ और चेंज हो रहा है एक्सेलरेशन का रेट, जैसे जैसे आप ट्रैवल करते जा रहे हो कर्व पे। तो इसका जो फार्मूला है वो है L S is equal to V Q upon C into R. यहाँ पे आप आपकी वी क्यू है स्पीड है, आर है आपका रेडियस, और यहाँ पे जो सी है आपका वो है rate of change of centrifugal acceleration, ठीक है। अब यहाँ सी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करोगे आप, एट्टी अपॉन इसका फार्मूला ये है eighty upon seventy five plus V. अब वी आपका यहाँ पे स्पीड है, ठीक है। अब जो सी की वैल्यू है, सी की वैल्यू वेरीज करेगी, vary between zero point five to zero point eight, इसके बीच में सी की वैल्यू आपकी वेरी करेगी। पहला तो मेथड ये है। दूसरा मेथड ये है लेंथ कैलकुलेट करने का, rate of change of superelevation.
superelevation. तो इसमें क्या है कि जो रेट है चेंज का, एलिवेशन का, जैसे कुछ डिस्टेंस ट्रेवल किए फिर वो superelevation चेंज होता जा रहा होता जा रहा, जो रेट है तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम जो लेंथ कैलकुलेट करेंगे उसका फार्मूला है आपका, इसका देखो दो तरीके से निकालते हैं इसकी लेंथ। पहला जो कंडीशन है वो है रोटेशन ऑफ इनर एज, ठीक है। अब यहाँ पे rotation of inner edge means कि जो ये आपकी यहाँ पे ये जो कर्व है तो ये आपका इनर एज है, ये आपका आउटर एज है। तो इस इनर एज के जैसे आपके अगर क्वेश्चंस में न्यूमेरिकल में पूछता है इनर एज के अकॉर्डिंग निकालो तो आपको ये वाला फार्मूला लगाना पड़ेगा, L S is equal to E N into W plus W E. यहाँ पे ई आपका superelevation है, एन जो है आपका rate of change of superelevation है, डब्ल्यू है आपका width of pavement, W E है आपका extrawidening. अब यहाँ पे हम तो बात कर लिए पहले, जब ये पूछेगा क्वेश्चन में कि इनर एज के अकॉर्डिंग निकालो तो ये फार्मूला यूज़ करोगे। फिर अगर पूछ देता है आउटर एज, आउटर एज के अकॉर्डिंग अगर सॉरी आउटर एज नहीं, ये आपका centre line, centre line means ये जो इसकी जो सेंटर लाइन है अगर इसके अकॉर्डिंग हमें निकालनी है तब एक फार्मूला आप ये लगाओगे E N is equal to W plus W E upon two, ठीक है। तो जैसे कि हमने बताया यहाँ ई superelevation है, N rate of change of superelevation है, डब्ल्यू है width of pavement, W E extrawidening, और इसे आप टू से डिवाइड करोगे तो आपकी एल एस की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे लेकिन एक चीज़ आपको बताना है कि ये जो एन है इसकी वैल्यू देखो, इसकी वैल्यू आप दो कंडीशन इसकी होती है एन की। एक तो अगर कोई प्लेन प्लेन रीजन है या रोलिंग रीजन है तो उसकी जो वैल्यू होती है एन की 150 लेंगे, वही हिली एरियाज़ के लिए एन की जो वैल्यू है वो 60 लेंगे, हिली एरियाज़, ठीक है। ये प्लेन या रोलिंग रीजन के लिए है। ये है आपका एन जो है एन इक्वल टू सिक्सटी वो हिली एरियाज़ के लिए है, ठीक है। एक ये हो गया, आपको दो मेथड पता पता चल गया। फिर है तीसरा जो है एम्पेरिकल फार्मूला, एम्पेरिकल फार्मूला। अब ये फार्मूला है आपका L S is equal to two point seven V square upon R. यहाँ पे आपका we speed है और आर आपका रेडियस है। और ये जो फार्मूला है पहला वाला, ये है प्लेन Plane and rolling areas के लिए। और अगर हिली एरियाज़ की बात करें तो आईआरसी ने रिकमेंड किया है ये formula V square upon R, ये आपका है हिली एरियाज़। ठीक है, ये तो आपका पता चल गया कि ये तीन मेथड है, तीन, तीन कंडीशन है, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला rate of change of centrifugal acceleration, दूसरा rate of change of superelevation, तीसरा एम्पेरिकल फार्मूला। अब क्या होगा कि आपके क्वेश्चन जो न्यूमेरिकल होगा उसमें आपको जो कंडीशन पूछ दिया रहे, जैसे इनर एज के अकॉर्डिंग निकालना है तो इनर एज, आउटर एज के, सेंट्रल लाइन के अकॉर्डिंग निकालना है, ये निकालोगे। अगर प्लेन रीजन है तो एन की वैल्यू 150 लोगे, हिली एरियाज है तो 60 लोगे। ऐसे करके आपको क्वेश्चन देखना है कि क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है। तो ये जो तीनों की वैल्यू आती है तो जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू होती है वो चीज़ सिलेक्ट करते हैं लेंथ ऑफ Transition Curve के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे तो अब बात करेंगे इसके टाइप्स की। यहीं पे लिख देते हैं types, types of transition curve. सबसे पहली जो टाइप है वो है स्पाइरल, स्पाइरल कर्व। दूसरी है आपकी लेमनिस्केट कर्व, तीसरी है आपकी क्यूबिक पैराबोला। अब इन सब में से जो स्पाइरल कर्व है उसको आईआरसी ने रिकमेंड किया है। क्यों रिकमेंड किया है ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि आ, कौन सा कर्व है जो आईआरसी ने रिकमेंड किया है Transition Curve के लिए। तो इसको आप कह सकते हो स्पाइरल कर्व। क्यों रिकमेंड किया है? क्योंकि जो इस पर जो change of rate of centrifugal acceleration है वो कांस्टेंट है। ठीक है, आप ये आंसर कर सकते हो। तो ये था Transition Curve. Thank you.